हेलो गाईज तो आज हम आप लिए सेमसेन का डबल डोर फ्रोस्ट फ्री रेपरेटर लेकर आए हैं मॉडल नमबर है आटी बैयाली सेम पचपन अटी से सेट और चारसो पंदले लिटर का रेपरेटर है MR भी इसकी 56,000 रुपर दे रखी है लेकिन यह आपको बहुत कम प्राइज में मिल जाएगा तो हम इसको उन्बोक्स करेंगे और आपको बेस्ट फिचर्स दिखाएंगे तो अगर आप चैनल पर पहली बार आया हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर क्लिक करके और क्लिक कर लें तो हम इसको उन्बोक्स कर लिया है और आप देख सकते हैं कुछ इस प्रगार के कलर और कॉन्टरास्ट में आएगा बिल्ट कॉलिटी बहुत शांदार है और लुक और डिजाइन आपके किचन में बहुत ही प्रिमियम दिखने वाला है लुक काफी अट्रक्टिव है और यहाँ पर आप देख सकते हैं डिजिटल डिस्पले दे रखा है जिसमें की ट्विन कुलिंग प्लस टेकनोलोजी के साथ आपको मिलता है 5-in-1 कनवेटबल दे रखा है फ्रिज और यह डिजिटल पेनल आपको किस तरह से अप्रेट करना है यह अगर आपको जानना है तो आप हमारा दूसरा वीडियो देख सकते हैं इस वीडियो को देखने के बाद मैंने डिस्क्रिप्चन में लिंक दिया है और एंड स्क्रेंड भी दी हुई है लास्ट में तो आप उसे देख लीजेगा ट्विस्टार रेटिंग में यह रेप्रेटर मिलेगा 281 उनिट साल में खाएगा 415 लिटर का रेप्रेटर है लेकिन 384 लिटर की स्टोरेज केपसेटी मिलेगी 10 साल की वारंटी है कंप्रेसर की एक साल की कंप्लेट फ्रीज की Digital Inverter Technology दे रखी है इसलिए इसमें Noise Volume बहुत कम होने वाला है किसी प्रकार का ज़्यादा आवाज नहीं करेगा Fridge शोर नहीं मचाएगा आप अगर आपके Bedroom में भी रखेंगे तो कोई दिक्कत नहीं हो रहेगी यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से आपको अंदर का इंटिरियर देखने को मिल जाता है उपर की तरफ Twin Cooling Plus Technology मिल जाएगी और नीचे की भी तरफ कुछ इस तरह से आप देख सकते हैं लुक मिल जाएगा सबसे ची बात किसमें डियो डियराइजेशन दे रखा है जिसमें की आपका फ्रीज पूरी तरह से हाईजिन और फ्रेश रहने वाला है और इसका जो आइस बॉक्स है जो की निचे वेजिटेवल बॉक्स में रखा हुआ है तो बड़ा वेजिटेवल बॉक्स भी दे रखा है ट्विन कुलिंग प्लस टेकनोलोजी के साथ मिल जाएगा और यहां पर आपको देख सकते हैं मल्टी परपस डेरी प्रोडक्ट के लिए आपको चिलर ट्रे मिल जाएगी ट्विन कुलिंग प्लस टेकनोलोजी है और कुलिंग मिल जाएगी Air Booster मिल जाएगी इसमें बहुत बड़े बड़े फीचर्स हैं बात करें इसके बेस्ट फीचर्स की तो इसमें आपको ट्विन कुलिंग प्लस टेकनोलोजी मिल जाती है जिससे कि इसके अंदर हिम्मॉनिटी कंट्रोल रहने वाली हैं जिसे अगर आपको फ्रीजर में ज़्णा जगा की आउशकता रहेगी तो आप उसे कहीं पर भी रख सकते हैं या निकाल सकते हैं और Movable Eyece Maker है इसलिए आप आसानी से इसमें आइस बना सकते हैं और आसानी से बाहर की तरफ निकाल भी सकते हैं तो काफी बढ़िया ice maker दे रखा इसमें, movable ice maker है तो आपको ज़्यादा space मिल जाएगी फ्रीजर में cool pack दे रखा इसमें जिससे कि अगर आपके घर की light अगर चली जाती है और 10 से 12 घंटे तक ये फ्रीजर का temperature मतलब 0 degree के नीचे ही रखेगा जिससे कि आपके जो फ्रीजर में रखे हुए यह जो भी dairy product है वो खराब नहीं होंगे और काफी बढ़िया रहने वाले हैं तो power freeze technology दे रखे इसमें आप बाहर से कोई चीज लेकर आये हैं और अगर आपको तुरंत उसको freeze करना है तो आप इसमें एक button press करेंगे तो इसमें fast cooling होईगी बात करें next features की तो इसमें आपको power cool technology मिल जाएगी या auto sense भी करेगा और आप manual भी कर सकते हैं तो अगर बाहर से कोई चीज लेकर आकर इसमें आप रखते हैं तो ये एक दम से अपना temperature बढ़ा लेगा जिससे की उसे fast cool कर सके तो ये इसके best features हैं आप manually भी set कर सकते हैं और auto sense कर भी ले गाई तो big bottle guard भी दे रखा है इसमें जिसमें कि आप हर तरह की bottle रख सकते हैं दो लिटर की bottle भी रख सकते हैं और बात करें इसके next features की तो इसमें आपको all round cooling मिल जाती है all round cooling मतलब कि ये auto sense करते रहता है कि कहां पर क्या रखा हुआ है और उसको separate cooling देते रहता है तो 20 गंटे ये sense करते रहता है और हर जगह cooling देता रहता है पूरी तरह से बले fridge कितना भी वरा हुआ हो सभी जगह इसमें अच्छे से cooling होने वाली है और इसमें आप देख सकते हैं कुछ इस तरह की toughened glass shelf दे रखिए और काफी बड़िया रेप्रेटर है अंदर का इंटिरियर भी काफी अच्छा है और shelf को आप उपर से नीचे की तरह एक जगह से दूसरी जगह पर इसमें आपके फ़ल और सबजिया लंबे समय तक आप इस टोर करके रख सकते हैं और 15 दिनों तक इसमें आपके fruits and सबजियां वेसे के वेसे ही रहने वाला है, humidity control रहने वाली है तो काफी बड़िया रेप्रेटर है और बात करें इसकी brightness की तो अंदर की तरफ काफी अच्छी brightness रहने वाली है जो LED light है वो काफी अच्छी तरीके से दे रखिये और काफी बड और